तो ये अकेला gpu बीस हज़ार के नीचे का जो gpu का मार्केट है उसको सिंगल हैंडेडली चेंज कर सकता है। लेकिन अगर एएमडी वाले इस gpu को सोलह हज़ार की प्राइस पॉइंट पे लॉन्च करते हैं ना, तो ये भी एक गेम चेंजर हो सकता है, पूरे मार्केट को चेंज कर सकता है। तो जिसका पंद्रह हज़ार के आसपास gpu का बजट है उसको भी पंद्रह हज़ार की प्राइस रेंज पे आठ जीबी वाला एक अच्छा सा gpu मिल जाएगा और सारे के सारे gpu की प्राइस में ड्रॉप आएगा। तो फिर वो लोग जो पुराना मार्केट है, सेकंड हैंड का मार्केट है gpu का, उसमें एक gpu ढूंढते हैं। किसी भी डिसेंट छह कोर बारह थ्रेड वाले सीपीयू के साथ आप इस gpu को कंबाइन करके एक अच्छा फुल एचडी गेमिंग सिस्टम बना सकते हो। दोस्तों आज का ये जो वीडियो है ना, ये हमारे चैनल के जो बजट गेमर्स हैं और बजट कंटेंट क्रिएटर्स हैं उनको डेडिकेटेड है। अभी आपने देखा होगा थोड़े दिन पहले मैंने आपको top five best GPUs recommend किए थे, तो उसमें जो सबसे पहली कैटेगरी थी, जो budget category, entry level category, उसमें हर बार ऐसा होता है कि हमारे पास बहुत लिमिटेड ऑप्शन होते हैं। एंड टू बी ऑनेस्ट ये हमेशा से होता आ रहा है, ठीक है, कि जो बड़े GPUs हैं उनको पहले लॉन्च किया जाता है, जो हाई एंड GPUs हैं उनको लॉन्च किया जाता है, मिड रेंज कैटेगरी के आते हैं और बिल्कुल लास्ट में ये जो एंट्री लेवल GPUs होते हैं अंडर फिफ्टीन थाउजेंड उनको लॉन्च किया जाता है। अब अभी अभी एनवीडिया ने अपनी आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी का सिक्स जी बी वाला वर्जन लॉन्च किया है। अब सबसे पहले तो मुझे ये नहीं समझ में आता कि इस प्राइस पॉइंट पे इस gpu को क्यों लॉन्च किया गया है, ठीक है, जब ऑलरेडी हमारे पास अठारह उन्नीस में आठ जी बी वाला वर्जन मिल जाता है तो क्यों कोई यूज़र अठारह उन्नीस हज़ार दे के भी सिक्स जी बी वाला वर्जन लेगा। परफॉर्मेंस भी कम है, दो जी बी की वी रैम भी कम है और उसी प्राइस में हमें thirty fifty eight G B मिल जाता है। ये देख लो थर्टी फिफ्टी का आठ जी बी वर्जन जो अभी आपको साढ़े उन्नीस में मिल जाएगा, डील में है, और ये थर्टी फिफ्टी सिक्स जी बी उन्नीस हज़ार, तो सिर्फ पाँच सौ रुपये का डिफरेंस है। तो पाँच सौ रुपये ज़्यादा देके कोई यूज़र आठ जी बी वी रैम नहीं लेगा और ज़्यादा पावरफुल gpu नहीं लेगा। क्यों कोई पाँच सौ रुपये बचाने के चक्कर में कम पावरफुल gpu और दो जी बी की वी रैम कम लेगा। ये देख लो, सबसे पहले थर्टी फिफ्टी का जो आठ जी बी वर्जन लॉन्च हुआ था वो ये वाला वर्जन है जिसमें gpu लगा हुआ है जी ए वन जीरो सिक्स। उसके बाद उन्होंने थर्टी फिफ्टी आठ जी बी का एक और वर्जन लॉन्च किया दूसरे gpu के साथ जी ए वन जीरो सेवन। और अभी इन लोगों ने जो आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी का सिक्स जी बी वाला वर्जन लॉन्च किया है वो ये वर्जन है जिसमें gpu है जी ए वन जीरो सेवन। इसमें मेमोरी भी कम कर दी गई है दो जी बी की, और मेमोरी की जो बैंडविड्थ है उसको भी कम करके नाइन्टी सिक्स बिट कर दिया है। पिछले वाले आठ जी बी वर्जन में वन ट्वेंटी एट बिट की मेमोरी बैंडविड्थ मिलती है। तो अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें तो ये जो थर्टी फिफ्टी का सिक्स जी बी वाला वर्जन अभी लॉन्च हुआ है उसके परफॉर्मेंस को अगर हम हंड्रेड परसेंट कंसिडर करते हैं तो G T X sixteen sixty T I six G B version उससे अट्ठारह परसेंट ज़्यादा परफॉर्म करता है। थर्टी फिफ्टी का आठ जी बी उसका बड़ा वाला वर्जन उससे थर्टी वन परसेंट ज़्यादा परफॉर्म करता है, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट है और ये वन थर्टी वन परसेंट है। Twenty sixty six G B one forty one percent और ये gpu मेरा personal favourite Arc A five eighty आठ G B one fifty four percent और उसके ऊपर है R X sixty six hundred आठ जी बी वर्जन जो उससे फिफ्टी सेवन परसेंट ज़्यादा परफॉर्म करता है, और उससे भी ऊपर है आर्क ए सेवन फिफ्टी आठ जी बी जो उससे सिक्सटी थ्री परसेंट ज़्यादा परफॉर्म करता है। तो अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ कि ये जितने भी ट्वेंटी थाउजेंड के नीचे के GPUs हैं उनकी एक्चुअल अभी मार्केट प्राइस क्या होनी चाहिए, जितना उनका परफॉर्मेंस है या जितनी वो वैल्यू प्रोवाइड करते हैं उस हिसाब से वो किस प्राइस में मिलने चाहिए। ये मैंने थोड़ा सा कैलकुलेशन किया है, बेंचमार्क देखे हैं, कंपेरिजन देखे हैं। हर एक gpu को मैं आपको बताता हूँ कि वो gpu अभी जिस प्राइस में मिल रहा है उस प्राइस में ना होके किस प्राइस में होना चाहिए। तो सबसे पहले तो एनवीडिया के सबसे छोटे gpu की बात कर लेते हैं। पता नहीं क्यों ये gpu अभी भी मार्केट में है और ग्यारह हज़ार के आसपास मिलता है। मेरे हिसाब से ये gpu मार्केट में होना ही नहीं चाहिए, और अगर मिलता है तो मैक्सिमम छः हज़ार रुपये में मिलना चाहिए। छः हज़ार रुपये में चार जी बी की वी रैम के साथ इसको हम बिल्कुल एंट्री लेवल कंटेंट क्रिएशन gpu कंसिडर कर सकते हैं, GAMING के लिए तो बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। लेकिन अगर किसी को Video Editing करनी है बिल्कुल लिमिटेड बजट में तो इस gpu के साथ भी हो सकती है अगर ये 6000 में मिल जाए। अब ये gpu भी AMD का सबसे छोटा gpu है और सबसे बकवास gpu है। आज तक AMD ने जितने भी GPUs लॉन्च किए हैं उसमें सबसे बेकार gpu है। ये gpu तो गलती से भी परचेज मत करना, अगर कहीं मिल भी जाता है ये gpu मार्केट में अभी होना ही नहीं चाहिए। पाँच छः हज़ार में भी मैं परचेज नहीं करूँगा। 1630 अगर पाँच छः हज़ार में मिल जाता है तो एटलीस्ट कंटेंट क्रिएशन में तो काम आ सकता है, उसमें H dot two six four two six five में एनकोडिंग का सपोर्ट है। लेकिन ये तो GAMING में तो बकवास है ही, लेकिन कंटेंट क्रिएशन में भी यूज़ नहीं कर सकते। इसमें आपको H dot two six four two six five दोनों का ही एनकोडिंग का सपोर्ट नहीं मिलता है, तो ये gpu किसी काम का नहीं है। अब बात करते हैं एनवीडिया के जी टी एक्स 1650 की। ये gpu एक डिसेंट gpu है, जितना इसका परफॉर्मेंस है और जितनी वैल्यू प्रोवाइड करता है उसके हिसाब से इसकी अभी मार्केट में प्राइस होनी चाहिए थी मैक्सिमम आठ से नौ हज़ार रुपये। तो जिसको बजट में कंटेंट क्रिएशन करना है और हल्की फुल्की GAMING करनी है वो लोग इस gpu को परचेज कर सकते हैं। और इसकी जगह रखना चाहिए 3050 का सिक्स जी बी वाला वर्जन। अभी आगे बात करते हैं। अब ये gpu जो है 6500 XT, ये एक डिसेंट gpu है, 1650 का कॉम्पिटिशन है। अभी तो मार्केट में नहीं मिलता है, मार्केट से गायब है, लेकिन अगर मिलता भी है तो आठ नौ हज़ार से ज़्यादा इसकी प्राइस नहीं होनी चाहिए। 1650 के साथ तो आप प्रोडक्टिविटी या Video Editing भी कर सकते हो, लेकिन ये जो gpu है 6500 XT, इसके साथ आप वीडियो एनकोडिंग Video Editing नहीं कर सकते, तो उसकी वजह से इसकी वैल्यू और कम हो जाती है। तो ये मैक्सिमम अभी आठ साढ़े आठ में मिलना चाहिए। अब बात कर लेते हैं हमारे gpu की भी। ये gpu भी इंटेल का सबसे छोटा gpu है, परफॉर्मेंस इसका डिसेंट है, स्पेसिफिकेशन भी अच्छे हैं, छह जीबी की वी रैम के साथ आता है, GAMING में भी अच्छा है, प्लस कंटेंट क्रिएशन में भी बहुत अच्छा है। तो इन सारी चीज़ों को कंसिडर करते हुए ये जितनी वैल्यू प्रोवाइड करता है उसके हिसाब से इसकी अभी मैक्सिमम प्राइस होनी चाहिए थी दस हज़ार रुपये, उससे ज़्यादा नहीं। उसके बाद बात करते हैं इस वाले gpu की जो अभी अभी लॉन्च हुआ है, 3050 का सिक्स जीबी वाला वर्जन। इसके जो स्पेसिफिकेशन है, जो परफॉर्मेंस है, जो वैल्यू प्रोवाइड करता है उसके हिसाब से इसकी अभी मैक्सिमम प्राइस होनी चाहिए थी बारह हज़ार रुपये। ये बिल्कुल परफेक्ट रिप्लेसमेंट है जी टी एक्स 1650 का। ये gpu अगर 12000 के आसपास मिल जाए ना तो बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया वैल्यू फॉर मनी है। GAMING में भी डिसेंट परफॉर्म करता है और कंटेंट क्रिएशन के लिए भी आप इस gpu को यूज़ कर सकते हो। उसके बाद बात करते हैं 3050 के एट जी बी वर्जन की। इस gpu को मैंने आपको लेने के लिए मना किया था क्योंकि जैसे मैंने कहा 18-19 के आसपास मिलता है और परफॉर्मेंस कुछ इतना खास है नहीं प्राइस के हिसाब से, उसी प्राइस में उससे भी बेटर GPUs मिल जाते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से ये gpu जितना स्पेसिफिकेशन है इसका और जितनी वैल्यू प्रोवाइड करता है उसके हिसाब से मैक्सिमम पंद्रह हज़ार रुपये में मिलना चाहिए। अगर ये gpu 15,000 के आसपास मिल जाता है तो 15,000 में बहुत ही बढ़िया gpu कंसिडर कर सकते हैं। 15,000 के प्राइस पॉइंट पे GAMING के लिए ये डिसेंट gpu है, प्लस आठ जीबी की वी रैम के साथ आता है, तो कंटेंट क्रिएशन के लिए भी बहुत ही बढ़िया रहेगा। उसके बाद आता है AMD का ये वाला GPU 6600M। ये gpu अभी भी ऑफिशियली लॉन्च नहीं हुआ है, मैंने इसके कुछ सैंपल्स देखे हैं और बेंचमार्किंग देखे हैं, लेकिन अगर AMD वाले इस gpu को 16,000 की प्राइस पॉइंट पे लॉन्च करते हैं ना तो ये भी एक गेम चेंजर हो सकता है, पूरे मार्केट को चेंज कर सकता है। जो इसका स्पेसिफिकेशन है, जो परफॉर्मेंस है, उसके हिसाब से सोलह हज़ार रुपये में आठ जी बी की वी रैम के साथ ये gpu भी बहुत ही बढ़िया हो सकता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब तक मैं ये वीडियो शूट कर रहा था ये gpu मार्केट में नहीं है। उसके बाद आता है ये वाला gpu जिसकी बात हम कर चुके हैं। ये भी बहुत बढ़िया gpu है। अगर इंटेल वाले इसे सत्रह हज़ार पे लॉन्च करते हैं तो ये gpu पूरा मार्केट चेंज कर सकता है। और इन दोनों gpu के लॉन्च होने की वजह से सारे के सारे gpu हैं जो बीस हज़ार के नीचे के, उन सब की प्राइस में कहीं ना कहीं ड्रॉप आएगा। तो सत्रह हज़ार में गेमिंग के लिए, कंटेंट क्रिएशन के लिए आठ जीबी की वी रैम के साथ ये gpu भी फिनोमिनल है। उसके बाद आता है AMD का ये वाला GPU R X sixty six hundred. ये gpu बहुत अच्छा है, गेमिंग में अच्छा परफॉर्म करता है। इसकी प्राइस भी अभी थोड़ी सी ज़्यादा है। अभी ये इंडिया में 19 से बीस हज़ार में मिल जाता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी इसकी अभी मार्केट में एक्चुअल प्राइस होनी चाहिए थी मैक्सिमम साढ़े सत्रह हज़ार रुपए, उससे ज़्यादा नहीं। तो सत्रह साढ़े सत्रह हज़ार की प्राइस पॉइंट पे एक डिसेंट फुल एच डी गेमिंग के लिए ये gpu भी बहुत बढ़िया है। और फाइनली उसके बाद आता है AMD का R X sixty six hundred X T. पिछले वाले का ही हायर वर्जन है, बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। फुल एच डी गेमिंग के लिए आप इसे परचेज कर सकते हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी मार्केट में ये सही प्राइस में नहीं मिलता है। लेकिन अकॉर्डिंग टू मी ये gpu अभी मार्केट में मिलना चाहिए मैक्सिमम उन्नीस हज़ार रुपए में। अगर उन्नीस हज़ार रुपए में ये gpu अभी मिल जाता है, बहुत ही बढ़िया वैल्यू फॉर मनी है। किसी भी डिसेंट छह कोर बारह थ्रेड वाले सीपीयू के साथ आप इस gpu को कंबाइन करके एक अच्छा फुल एचडी गेमिंग सिस्टम बना सकते हो। और फाइनली लास्ट में इस प्राइस सेगमेंट में आता है इंटेल का आर्क ए सेवन फिफ्टी, जो अभी मार्केट में इक्कीस बाईस हज़ार के आसपास मिल जाता है। इसका जितना परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से इसकी प्राइस मैक्सिमम बीस हज़ार रुपये होनी चाहिए थी, इसकी प्राइस ड्रॉप होनी चाहिए। बीस हज़ार में गेमिंग के लिए बहुत ही बढ़िया है और कंटेंट क्रिएशन के लिए तो ये gpu फिनोमिनल है, और इसीलिए मैंने आपको पिछले वीडियो में रेकमेंड भी किया था। अब बहुत सारे लोग पंद्रह हज़ार की प्राइस रेंज में एक gpu परचेज करने जाते हैं, और जैसे मैंने कहा अभी सिर्फ नए में सिर्फ दो ही ऑप्शन है, तो फिर वो लोग जो पुराना मार्केट है, सेकंड हैंड का मार्केट है gpu का, उसमें एक gpu ढूंढते हैं। तो अभी ये जितने भी gpu स्क्रीन पे आपको दिख रहे हैं, जैसे कि sixteen sixty, sixteen sixty super, sixteen sixty T I, R X five seventy, R X five eighty, fifty five hundred X T, fifty six hundred X T और फिफ्टी सेवन हंड्रेड एक्स टी, ये सारे के सारे gpu अभी सेकंड हैंड के मार्केट में मिल जाते हैं। किसी किसी जगह पे नए भी मिल जाते हैं, लेकिन अगर मैं अपने हिसाब से बताऊं और यूजर्स के एक्सपीरियंस से बताऊं, उनके रिव्यूज से बताऊं, तो ये जो आर एक्स फाइव हंड्रेड सीरीज है उसको तो गलती से भी परचेज मत करना। उसका परफॉर्मेंस इतना कुछ खास है नहीं, पावर कंजप्शन, हीट प्रोडक्शन ज़्यादा है, प्लस ड्राइवर्स के भी बहुत ज़्यादा इश्यूज हैं। और आप सेकंड हैंड में परचेज कर रहे हो तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है, डिफेक्टिव gpu भी हो सकता है। अगर हम उससे अगली जनरेशन यानी कि आर एक्स फाइव थाउजेंड सीरीज के gpu की बात करें, उसमें जो सबसे छोटा gpu है यानी कि आर एक्स फिफ्टी फाइव hundred x T, ये भी अभी सेकंड हैंड के मार्केट में मिल जाता है, लेकिन मैं इसको लेने के लिए भी आपको रेकमेंड नहीं करूंगा। इसका भी परफॉर्मेंस कुछ खास है नहीं, प्लस इनके जो पुराने ड्राइवर्स हैं उनके भी इश्यूज हैं, तो उसकी वजह से मैं इसको भी रेकमेंड नहीं करूंगा। अब उससे बड़े जो दो gpu हैं यानी कि फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एक्स टी और फिफ्टी सेवन हंड्रेड एक्स टी, ये दोनों gpu अच्छे हैं, डिसेंट है, परफॉर्मेंस भी अच्छा है। तो अगर ये दोनों gpu आपको सही कंडीशन में, वर्किंग कंडीशन में मिल जाते हैं, प्लस सही प्राइस में बारह तेरह हज़ार के आसपास मिल जाते हैं, तो आप इसे परचेज कर सकते हो। लेकिन उसमें भी देख लेना कि कोई भी इशू ना हो, gpu परफेक्टली रनिंग हो, क्योंकि ये सारे के सारे AMD के gpu माइनिंग में हैवीली यूज़ हुए हैं, तो आप देख के परचेज करना, फिर बाद में रिग्रेट ना हो। और इनमें भी बहुत सारे यूजर्स ने रिपोर्ट किया है कि ड्राइवर्स के इश्यूज तो है ही, ब्लैंक स्क्रीन हो जाती है, बीच में सिस्टम रिस्टार्ट हो जाता है, गेम क्रैश हो जाती है, तो ये सारी चीज़ें कंसिडर करना। अब फाइनली एनवीडिया के GPUs की भी बात कर लेते हैं। तो ये जो 16 सीरीज़ के जितने भी GPUs हैं, 1660, 1660 सुपर, 1660 Ti, ये तीनों के तीनों GPUs अभी सेकंड हैंड की मार्केट में मिल जाते हैं। तो अकॉर्डिंग टू मी ये तीनों के तीनों GPUs अभी अगर आपको 10 से बारह हज़ार में मिल जाते हैं ना, तो इसको डेफिनेटली आप परचेज कर सकते हो। एनवीडिया में जनरली ड्राइवर्स का कोई इशू नहीं होता है, तो ये GPUs अगर आपको सही कंडीशन में, वर्किंग कंडीशन में मिल जाता है दस बारह हज़ार के आसपास, तो डेफिनेटली आप इसको परचेज करके भी सिस्टम बना सकते हो। तो ये इतने GPUs हैं जो कि अभी अंडर ट्वेंटी थाउजेंड मिलते हैं, कुछ अच्छे हैं कुछ बुरे हैं, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी अगर इंटेल वाले ए फाइव एटी लॉन्च करते हैं और AMD वाले R X sixty six hundred M launch करते हैं सोलह से सत्रह की प्राइस रेंज में, तो ये पूरा जो gpu का मार्केट है बीस हज़ार के नीचे, ये पूरा का पूरा मार्केट चेंज हो सकता है और सारे के सारे GPUs की प्राइस में ड्रॉप आएगा और उससे हमारे जैसे बजट कस्टमर को बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो जिसका पंद्रह हज़ार के आसपास gpu का बजट है उसको भी पंद्रह हज़ार की प्राइस रेंज में आठ जी बी वाला एक अच्छा सा gpu मिल जाएगा, और जिसका बजट उससे भी कम है दस बारह हज़ार के आसपास, उसको भी एक छः जी बी वाला डिसेंट gpu मिल जाएगा। सो I hope कि फाइनली आज के इस वीडियो में मैंने आपको जो भी बताया, जो भी समझाया, आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। लेकिन फिर भी कोई इशू है तो पूछिए, I will definitely answer you. Thank you so much.